So hi everyone, this is Yorban भाईया Today time is changing so fast that no book can catch up आज के तिन समय इतनी तेजी से बदल रहा है कि भाई जो पुरानी किताबें वो relevant ही नहीं रह पाती ऐसे के अंदर आज मैं आपके लिए 7 बुक्स लेकर आया हूँ जो कि आपके लिए must read हैं मेरे opinion में और चाहे आप एक college student हो, working professional हो, self-employed हो, entrepreneur बनना चाहते हो कुछ भी आप काम कर रहे हूँ, ये 7 किताबें अगर आपने पढ़ी हैं ये time के उपर dependent नहीं है, ये पहले भी सच थी, ये आज भी सच है ये आने वाले time में भी इनके रेलिवेंट रहने वाली है और मैं usually साल के अंदर 30-40 books purchase करता हूँ, इन में से जो अच्छे chapters होते हैं वो मैं पढ़ लेता हूँ total 80-90 किताबों में से मैं ये 7-7 books आप लोगों के लिए छाटके लाया हूँ and hopefully आपको ये पसंद आएंगी, इनके साथ कुछ special mentions भी मैं add करना चाहूँगा जो top 7 में तो नहीं आपाए, पर अच्छे किताबे हैं सबसे पहली जो book है, वो है चानक के नीती चानक के नीती अब आपको थोड़ा सा नया लग सकता है इसका Hindi version specially, मुझे लगता है कि इस किताब के अंदर कुछ ऐसी चीज़े हैं तो हम में से हर एक को पता होनी चीए इसके अंदर बताया गया है कि समाज कैसे operate करता है आपके घर-परिवार कैसे सोचते हैं आपको घर-परिवार के बारे में कैसे सोचना है आपके अंदर leadership quality कैसे आप एक empire कैसे बना सकते हूँ आपको मित्र, शत्र, इन सोब के बारे में ऐसी ऐसी चीज़े बताई गई है जो काफी बार हमारे घर-परिवार वाले भी हमें बताने से संकोच करते हैं कि थोड़ा कई embarrassed जैसी चीज़ ना हो और हमारे दोस्त यार होते हैं उनको हो सकता है knowledge ना हो तो ऐसे में चानक के जिनने ये अपने ऊपर बाहर उठाया है कि strictly, straight forward आप तक accurate चीज़ पहुंचाई जाए आप में से 50% लोगों को सकता है ये किताब थोड़ी सी offensive लगे पर इसको एक open mind से पढ़ने की कोशिश करोगे इतनी किताब अच्छी लगती है मुझे कि एवरी 4-5 मन्स में इसको बार-बार बार बढ़ता रहता हूँ हिंदी में पढ़ो के तो जादा अच्छा लगेगा Sanskrit Anuad है Sanskrit का Hindi Anuad जहां पर दे रखा है मैं आपको फोटो भी दिखा देता हूँ इसका second जो book है I believe we all are a result of our habits और habits का आप सबको पता योगा the one of the best book is the atomic habits इसकी मेरे को दो-तीन चीज़े बहुत अच्छली है in fact इसकी दो copies मेरे पास पढ़ी है एक बार कोई एक copy मेरे से ले गया था तो मैंने दूसरी ले ली और चाएज एक original एक फेक है क्योंकि इनके size के अंदर कुछ difference है तो पहला तो यह है कि environment बहुत आपका important होता है कि अगर आप पानी कम पीते हो जो भी आपकी good habit है उसको easy choice मना दो पानी कम पीते हो तो table के उपर पानी रख लो मटका और कमरे के अंदर रख लो और अगर fall fruit कम खाते हो तो उसे भी room के अंदर रखो तो वो आपके लिए खा जाओगे उसको fridge में पढ़ा होगा तो नहीं खाएंगे तो और साथ में काफी बार हम consistent हैने के कोशिश करते हैं एक बार miss हो जाते हैं बट never miss twice यह मुझे काफी एक अच्छी किताब के अंदर लगा और कि भाई बूंद बूंद से सागर बनता है अगर आप थोड़ा साभी अपने हैबिट में improvement करोगे तो 365 दिन के अंदर वो improvement जो इतना साथ हर दिन के अंदर वो इतना बड़ा एक साथ collective compound पाउंड होके निकलेगा तो यह कुछ learning है मैं बाकी recommend करूंगा आप उसको दूसे जाके पढ़े अब money से related और finances से related मैं कुछ अच्छ recommendations आपके लिए देना चाहता हूं तो ऐसे में जब मैंने शुरुवात करी थी तो सबसे पहले में कुछ senior लोगों के पास गिया जो 15-20 साल का experience रखते थे उन्होंने खुद तो समझाए फिर साथ में में को recommend किया वार्सिटी बाई जिरोधा यह online free resource है आपका उस time से अब तक मतलब आपको बहुत अच्छा होता है निफ्टी क्या होता है सेबी क्या होता है यह सारी के बारे में आपको काफी एक अच्छा ग्यान मिलेगा जो कि आपको help करेगा एक अच्छा base बनाने में second जो किताब में रखना चाहूंगा इस category में वो है psychology of money यह बहुत अच्छा है कि वह पैसा जो है उसको आपको क हैं कुछ states के वो उस चीज को favor करते हैं पर इंडिया में जो tax rules है वो different हैं जैसे उस किताब की अच्छी बात यह है कि भाई कि आपको liabilities नहीं बनानी चाहिए आसेट रखनी चाहिए जो कि एक अच्छी बात है पर साथ में एक चीज ऐसी भी लिखिए कि आपको debt लेना चाहि good debt होता है bad debt होता है bad debt से दूट रो good debt लो और इंडिया में क्या है कि debt लेने के बाद वहाँ पे debt के आगेंश आपको tax नहीं देना पड़ेगा एक और चीज कि यहाँ पर rental yield उतनी जादा नहीं है चाहिए आप डेली देख लो top cities देख लो top towns देखो और जहाँ पर rental yields है आपको एक अच्छा base देंगे दोनों मिलके ठाड जो मैं किताब रखना चाहूंगा यह top 7 के list में नहीं आती पर यह वो किताब है जो मैंने बहुत जादा पड़ी है क्योंकि इसके जो 4 million copies sold out हो चुकी है और इसको इतना इसलिए पढ़ा है इसके पढ़ने भी almost मतलब गलने को हो गए है क्योंकि इसके author ने का है कि हर chapter को multiple times पढ़ना है और एक chapter को एक frequent number of times पढ़ने के बाद ही second chapter पर जा सकते हूं जो आदमी के अंदर होते हैं काफी बार हम समाज के अंदर छोटी एज के अंदर हमारा education system बोल दो या society बोल दो हमें ताने मार मार के नीचे जुका देती है कि नहीं कर सकते भई या फिर हमारे नंबर कम आ गए तो अब हम life में शायद कुछ अच्छा नहीं कर पाएंगे या अधर खुद responsibility लेता है कि आपकी life change हो जाएगी इतने दिनों के अंदर अब मैं इससे जाधा reveal नहीं करूँगा बड़ी छोटी किताब है मैं कहीं भी लेके चला जाता था और बड़ी में को पसंद आई पर इसको मैंने 8th number पे रखा है आप मैं लाइबरेडी ऐसी खाल रहा उससे भी जाधा important यह है कि purpose के बारे में बहुत अच्छी सी बात बताईगी है कि हर्व्यक्ति पूजा साधना में साधू तो नहीं बन सकता इसलिए majority लोगों को क्या करना होगा कि उनको एक काम पकड़ना होगा और उस काम में अपना पूरा जीवन लगा देना होगा पूर यूजरी काफियों के होता है तो वो आप देख सकते हैं नेक्स्ट जो किताब है वो बड़ी प्यारी सी चोटी सी है इकी गाये अब इकी गाये कैसी बुक है मैं डालने से पहले लिस्ट में सोच रहा था डालूं इसे नहीं करूं पर यह आपको लाइफ का डिफरेंट पर देती है यह एक ऐसे लोगों के बारे में जो एक टापू के उपर रहते हैं और कैसे वो कभी रिटायर नहीं होते हैं वो उनके यहां रिटायर्मेंट का कॉंसिप्ट ही नहीं है वो कहते हैं कि हम हमेशा लाइफ में काम करते रहेंगे इन फाक्ट वो सबसे जादा जीने व इन सबी चीजों को मिला के एक जो कॉमन रीजन बनता है वो काम व्यक्ति अगर लग जाता है करने और उससे सुसाइटी को एक वैल्यू देता है तो उसको हमेशा लाइफ में सुबह उठके आपको एक फिलिंग आने चाहिए कि हां यार आज मुझे एक काम करने का मुझे और तो मुझे यह interesting perspective लगा इसलिए मैंने इस किताब को include किया यहां पे अब साथ किताबे तो हो गई है पर साथ नहीं हुई एक किताब बच गई है और यह किताब मुझे काफी अच्छी लगी यह है Don't Trust Your Gut यह यार किताब उन सभी लोगों के लिए बहुत अच्छी है जो entrepreneur बनन होगी जैसे अभी मैंने लास्ट वीडियो के अंदर या आप लोगों से एक पोल किया था कि आपको क्या लगता है कि best entrepreneurs कौन सी एज में निकलते हैं या फिर किस एज के entrepreneurs की success पाने की probability जादा होती है 20 साल के 40 साल के यह 60 साल के आप भी choice कर लो result यह निकल के आया 27 लाख लोगो जो की सिर्फ 30 साल का है और average age निकल के आई around 41.9 years बना इस तरीके के बहुत सारे हमारे social media कहते हैं कि 15 साल की उमर में किस ने फोड़ा 18 साल की उमर में किस ने फोड़ा 80-85 साल की उमर में किस ने फोड़ा पर reality यह है कि भई आप उमर के साथ experience के साथ किस field में आपको काम करना चीए किस field में आपको काम नहीं करना चीए इतनी सारी चीज़े हैं इतने सारे facts हैं इस किताब के अंदर कि आपका perspective जो है वो काफी clear हो जाएगा और United States के market को इसने काफी अच्छे तरीके से study किया है और वो एक developed nation है इंडिया एक developing nation है तो काफी सारी learnings आपको यहां पे help भी कर रही होंगे तो यह कुछ साथ किताब हैं जो मैं आपके लिए लेका रहा हूँ एक किताब मैं taxes के उपर भी रखना चाहता था जिससे हमें idea हो और इस पे एक किताब मेरे पास बड़ी अच्छी थी पर library में मुझे वो मिल नहीं पाई पर इसके लिए आप यह कर सकते हो कि काफी सारे आप podcast बगरा जाके देख सकते हो Google बगरा कर सकते हो जिससे आपको idea हो taxes के बारे में साथ में एक चीज में रखना चाहता था कि बही हर बच्चे को यह especially वो लोग जो self-employed या entrepreneurship करते हैं उन्हें पता होना चाहिए कि बही गूगल वगरा से भी प्राप्त कर सकते हो राइट दो और बुक्स हैं जो मैं special recommendation में डालना चाहूंगा वो फर्स्ट तो है think and grow rich आप सब ने सुनाई होगा और दूसरी है how to influence and influence people यह दो किताबे हैं पर आज के दिन इतनी अच्छे सी podcast आ चुके हैं कि आपको वहाँ पे भी काफी अच्छे तरीके से व्यक्ति बठाते हैं तो communication वगरा बचाओ तो वहां से भी improve अपना कर सकते हो काफी अच्छी podcast आ चुके हैं टेड टॉक्स आ चुके हैं जिने आप अच्छे से जाकर देख सकते हूं काफी सारी जो किताबें देखो किताबों की जगा किताबों में हैं और काफी सारी जो लर्निंग्स हैं वो आजकल पॉड्कास्ट या पॉड्कास्ट से भी उपर में टेट टॉक्स वगेरा रखना चाहूंगा वहां के अंदर कवर हो चुकी हैं तो बाकि हमेशा अवेर रहें ओपन रहें लर्निंग के लिए किताबों पर कभी एक हो गई या फिर माकेट के अंदर कई सारी शॉप्स होती हैं जहां पर आपको यह किताब मिलेंगी सेल्फ ग्रोथ बुक्स मिलेंगी फिक्शन किताब भी मिलेंगी तो वहां पर आप खुद किताब खोल के देखो कि क्या मेरे लिए रेलिवेंट है देखो लाइफ में 0-10 की आज का ये वीडियो समाथ करते हैं तब तक के लिए लव यू आल टेक केर और सिया